एक दिन शेरू बिल्ली, एक होशियार और बहादुर बिल्ली, अपने दोस्त चिंटू शेर के बच्चे के साथ जंगल में बैठा हुआ था। दोनों को पुराने जमाने के खजाने की कहानियों का बहुत शौक था। अचानक चिंटू को एक पुराना नक्शा मिला जो उसके दादा की किताबों के बीच छिपा हुआ था। इस नक्शे पर एक गुप्त खजाने का निशान था, जो न केवल जमीन पर बल्कि अंतरिक्ष में भी फैला हुआ था। शेरू ने नक्शे को गौर से देखा और चिंटू से कहा, यह हमारे लिए बेहतरीन मौका है। हम जंगल के खतरों से तो निपट सकते हैं, लेकिन अंतरिक्ष की मुहिम और खजाने का सामना मुहिम और खजाने का सामना करने का सपना भी पूरा होगा। चिंटू ने जोश में आकर फौरन तैयार होने की बात कही। दोनों ने अपना सफर शुरू किया और जंगल के घने पेड़ों और खतरनाक जानवरों से होते हुए खजाने के स्थान की ओर बढ़े। रास्ते में उन्हें एक रहस्यमयी गुफा मिली, जिसका रास्ता रास्ता अंतरिक्ष की ओर खुलता था। गुफा में प्रवेश करते ही वे एक अजीबोगरीब अंतरिक्ष यान के पास पहुंचे, जो पुराना और टूटा फूटा था, लेकिन फिर भी उड़ने के योग्य था। शेरू ने अपनी मैकेनिकल क्षमताओं का उपयोग करके यान को ठीक किया और दोनों अंतरिक्ष की ओर रवाना हो गए। अंतरिक्ष में प्रवेश करते ही उन्हें कई क्षुद्र ग्रहों, रंगीन ग्रहों और अज्ञात जीवों का सामना करना पड़ा। एक दिन जब वे एक उज्ज्वल तारे के पास पहुंचे, उन्हें एक छोटे ग्रह पर अजीब से अंतरिक्ष रक्षक दिखे, जो खजाने की रक्षा। वे रक्षक बड़े और भयानक रोबोट थे। चिंटू डर गया, लेकिन शेरू ने उसे सांत्वना दी और कहा, हम मिलकर इन रोबोटों से लड़ेंगे और खजाना प्राप्त करेंगे। शेरू ने अपनी तलवार से लड़ाई शुरू की, जबकि चिंटू ने अपनी बुद्धिमत्ता से रोबोटों की कमजोरियों को ढूंढ लिया। दोनों की संयुक्त कोशिश से वे रोबोटों को हराने में सफल रहे और ग्रह के केंद्र में छिपे खजाने तक पहुंच गए। लेकिन खजाने का संदूक खोलते ही कहानी ने खतरनाक मोड़ ले लिया। जैसे ही संदूक खुला, अंतरिक्ष में अंतरिक्ष में तेज झटके शुरू हो गए और पूरा ग्रह हिलने लगा। वह खजाना वास्तव में एक शक्तिशाली प्राचीन प्रौद्योगिकी का स्रोत था, जो लाखों वर्षों से छिपाया गया था। यह शक्ति इतनी अधिक थी कि इसे नियंत्रित करना लगभग असंभव था। उसी समय उन पर हमला हुआ। दूर अंतरिक्ष की विस्तृताओं से एक गुप्त अंतरिक्ष माफिया, जो इस खजाने के पीछे वर्षों से था, उनकी उपस्थिति का पता लगाकर वहां पहुंच गया। उनके पास अत्याधुनिक हथियार और युद्ध जहाज थे। शेरू और चिंटू पर हमला अत्यधिक था और वे अपने पुराने और मरम और परिस्थितियां उनके नियंत्रण से बाहर होने लगीं। उसी समय शेरू को एक और चालाकी सूझी। उसने खजाने की ऊर्जा का उपयोग करके एक ऐसा शक्तिशाली ब्लैक होल बनाया जो शत्रुओं को अपने अंदर खींच सकता था। लेकिन यह एक बहुत बड़ा खतरा था। अगर कुछ गलत हुआ तो वे स्वयं भी इस ब्लैक होल में समा सकते थे।
चिंटू ने शेरू की इस चाल को मानते हुए कहा, यह आखिरी मौका है, हमें यह खेल खेलना ही होगा। दोनों ने अपनी हिम्मत जमाई और ब्लैक होल को सक्रिय किया। अचानक एक जोरदार धमाका हुआ। माफिया के सभी युद्ध जहां माफिया के सभी युद्ध जहाज ब्लैक होल में खींचने लगे, लेकिन ब्लैक होल की शक्ति शेरू और चिंटू के जहाज पर भी प्रभाव डालने लगी। अंतिम क्षण में शेरू ने अपनी बुद्धिमत्ता का उपयोग करते हुए जहाज के एक गुप्त ट्रांसपोर्टेशन मोड को सक्रिय किया, जो उन्हें वापस पृथ्वी की ओर ले गया। जैसे ही वे पृथ्वी पर वापस आए, उन्हें पता चला कि उनके अंतरिक्ष यात्रा का मामला पृथ्वी पर अदालती मामला बन गया है। यह खबर फैल चुकी थी कि शेरू और चिंटू ने एक शक्तिशाली खजाने को छेड़ दिया है, जिससे पूरी दुनिया का जिससे पूरी दुनिया को खतरा है। उन्हें अदालत में पेश किया गया, जहां कई वैज्ञानिक, विशेषज्ञ और स्वयं अंतरिक्ष माफिया के बचे हुए सदस्य भी मौजूद थे, जो उन्हें दोषी साबित करने का प्रयास कर रहे थे। लेकिन शेरू ने साक्ष्य के रूप में उन तस्वीरों और वीडियोस को दिखाया जो उन्होंने अंतरिक्ष में बनाए थे और बताया कि उन्होंने खजाने को मानवता की भलाई। शेरू और चिंटू की खजाना खोज की कहानी एक अद्भुत और रोमांचक यात्रा थी, जिसमें उन्होंने न केवल खजाने को ढूंढ लिया, बल्कि मानवता की भलाई के लिए उसे छोड़ दिया। अदालती मामले में उन्हें निर्दोष घोषित किया गया और उन्हें सम्मान मिला। शेरू बिल्ली और चिंटू शेर के बच्चे की यह कहानी एक खजाने की तलाश के लिए जंगल की यात्रा और खतरनाक अंतरिक्ष साहसिक यात्रा थी, जो बहादुरी, दोस्ती और मानवता के लिए बलिदान की एक मिसाल बन गई। उनकी दोस्ती और साहस ने उन्हें अपराध के आरोपों से मुक्त कर दिया।